Baba Bageshwar के दिव्य दरबार में बुधवार को अफरा तफरी मच गई। भीड़ अधिक होने के कारण कुछ लोग बेहोश हो गए तो कुछ नीचे गिरकर चोटिल हो गए। कुछ लोगों के परिवार के सदस्य एक दूसरे से बिछड़ गए। किसी तरह स्थिति पर काबू पाया गया। इससे यहाँ की व्यवस्थाओं पर सवाल खड़े हो गए हैं। सुबह 10 बजे से बाबा बागेश्वर का दरबार लगना था, लेकिन उससे काफी पहले ही लोग कथा स्थल पर पहुंचना शुरू हो गए। कुछ लोग रात से ही पंडाल में रुक गए थे। पंडित धीरेन्द्र शास्त्री दोपहर करीब 1 बजे मंच पर पहुंचे तो लोग ज्यादा उत्साहित हो गए और बेकाबू होने लगे। गर्मी अधिक होने की वजह से अचानक कुछ लोग बेहोश हो गए। दोपहर करीब 1:30 बजे पंडाल में अफरा तफरी का माहौल हो गया। आगे की खबर सुनिए हमारे संवाददाता मोहम्मद यूसुफ से।
पंडित धीरेन्द्र शास्त्री की दिव्य दरबार के कार्यक्रम में आयोजकों की इतनी अव्यवस्थाएं रहीं कि लोगों को मुसीबत का सामना करना पड़ा और लोग बेहोश हो गए और उनकी सांसें उखड़ने लगी। यही वजह रही कि पंडित धीरेन्द्र शास्त्री को मंच से ऐलान करके लोगों को समझाना पड़ा, लेकिन जब लोगों ने उनकी बातें नहीं सुनी तो बाबा को अपना दिव्य दरबार बंद करना पड़ा। ग्रेटर नोएडा से मैं मोहम्मद यूसुफ, News24.